अब शारू खान को ऐसे ही बॉलिवूट का बाश्या कहा जाता है। अपनी बाश्याहत को उन्होंने एक लंबे दश्यक से काइम करके भी रखे हैं। जैसे कि आपसे भी जानते हैं कि 2030 के शुरुवाती महीने में उनकी फिल्म पठान का अगाज होता है। और पठान फिल्म के सुपर डूपर हिट वोने के बाद एक बाफिस से उनकी बाश्याहत हिंदी फिल्म अंडिश्टी में देखने को मिली है। शारुखान की पॉपलर्टी का अंदाजा आप इसकदर भी लगा सकते हैं कि सिर्फ भारत देश मेनी बलकी बिदेशों में भी इनकी तगड़ी फैन पॉलिंग है। और शारुखान की एक छलग पाने के लिए फैस हमेशा सही उस्सुक रहते हैं। यही वज़य है कि पॉपलर्टी के मामले में उन्हें टकर देबाना अब हर किसी के लिए मुश्किल सावित हो जा रहा है। लेकिन साव्थ का एक ऐसा भी सुपरस्टार है जिसने आर मैक्स मीडिया की माई महिने की मौस्ट पॉपलर मेल स्टार से इन इंडिया की लिस्ट में शारुखान को भी पचार दिया है। अब आपके मन में भी सवाल आ रहा होगा कि शारुखान जो बॉल्वर के सबसे बड़े बाश्या हैं वो साव्थ के एक सुपरस्टार से कैसे पीछे रह सकते हैं। दूसरी और हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि लियो फिल्म के बतो और विलन अपने ता संजदत इस फिल्म के साथ जुड़ चुके हैं। और उनकी और बीजे की इस फिल्म में विलन देखना वाक के दिल्चफ साबित होने वाला है। खेर बात करें अगर मई महिने की पॉपलैटी को लेकर तो दूसरे पाइदान पर शारू खान का नाम आता है। इस लिष्ट में शारू खान दूसरे पाइदान पर है। इस फिल्म आदिपुरश को लेकर काफी विवादों में हैं। इस फिल्म को लेकर पूरे देश भर में विवाद देखने को मिल रहा है। चोथे पाइदान की बात करें तो सौथ की जाने माने सूपरस्टार अजीद का नाम है। अजीद भी दिगजबने तौम ऐसे शुमार है। उन्होंने अपनी दंदार अपने से दुनिया भर में अपनी गजब की फैन फॉलिंग बनाई है। और यही वज़े है कि उस लिस्ट में चोथे नंबर पर हैं। और यही वज़े हैं।